Hello everyone, welcome to the all new session of Trading Unlimited. दोस्तों, इस लेक्चर में हम लोग ना कुछ बेसिक साइकोलॉजी के बारे में बात करने वाले हैं। काफ़ी लोगों का जो फियर है वो crypto market को देखते हुए बढ़ गया है कि अब मार्केट का क्या होने वाला है, मार्केट एक तरीके से क्या ख़त्म हो चुकी है, अब हमें जो अपना जो पैसा है अगर हमने लगा रखा है, जो लॉस में दिख रहा है हमें, हमारा पोर्टफोलियो रेड दिख रहा है, तो क्या हमें वो विड्रॉ कर लेना चाहिए, हमारा फ्यूचर स्टेप क्या होना चाहिए इसको लेकर, और मार्केट आने वाले टाइम में कैसे बिहेव करेगा और कर सकता है मेरे अकॉर्डिंग। तो इन सारे चीज़ों पर हम लोग बात करेंगे। लेकिन ये लेक्चर मैंने इसलिए रखा है सिर्फ आपको ये बताने के लिए नहीं कि मेरे अकॉर्डिंग क्या होगा, इसका हम साइंटिफिक बेसिस जानेंगे कि मार्केट की डायरेक्शन प्रॉपर तरीके से जाएगी कैसे और क्या होने वाला है और हमें अपना जो पोर्टफोलियो है वो किस तरीके से मैनेज करना है। देखो, सबसे पहले एक बेसिक चीज़ से मैं आपको फैमिलियर करवाता हूँ, रूबरू करवाता हूँ सबको जिनको कोई भी आइडिया नहीं है, जो इस मार्केट के अंदर नए हैं। देखो, एक गलती जो हम रियल लाइफ में नहीं करते हैं और इस मार्केट में करते रहते हैं वो ये है, रियल लाइफ में अगर आप कहीं पर टोमेटोज, पटैटोज या कोई भी चीज़ें खरीदने जाते हो तो आपका मन ये करता है कि मुझे सस्ते से सस्ता मिल जाए। 20 रुपए के टमाटर खरीदने में भी आप ये कहते हो कि भैया 15 के लगाओगे क्या, 10 के दोगे क्या। लेकिन यही गलती हम यहाँ पर क्या करते हैं कि हमें हर चीज़ ना हायर प्राइसेस पर अगर जा रही हो, बहुत हाई रेट पर मिल रही हो तो हमें अच्छी लगती है। अगर यही चीज़ जो सामने आपके चार्ट है, जो bitcoin का चार्ट है, यही अगर ऑल टाइम अभी हाई होता तो ये आपको बहुत अच्छा लग रहा होता। और यहाँ पर हमारी रिवर्स साइकोलॉजी काम करती है। कैसे? रियल लाइफ में ये नहीं करती है। रियल लाइफ में आप बहुत खुश होते हो जब आप कोई चीज़ सस्ती ले आते हो। रिवर्स साइकोलॉजी यहाँ पर कैसे? अभी मार्केट जो है वो इस पॉइंट पर है, डिप पर, तो आपको अफसोस हो, आपको डर लग रहा है कि हमें क्या करना चाहिए, तो बर्बाद हो गई मार्केट, अब इसका क्या होगा क्या नहीं होगा। और यही अगर ऑल टाइम हाई होती तो आप अफसोस करते कि हम बाय नहीं कर सके और ये देखो कितना ऊपर चला गया इसका ग्राफ। मैं पर्टिकुलरली इस लेक्चर में crypto market के ऊपर बात करने वाला हूं, लेकिन मैं हर चीज़ के सबको प्रूफ दूंगा जो कुछ भी नहीं जानते या फिर जिन्होंने trading in the zone elementary lecture just मेरे साथ स्टार्ट करे हैं, उनको भी ये चीज़ समझ में आ जाएगी। मैं पूरा काला चिट्ठा खोलकर रखने वाला हूं और आप जो है जितने भी मेरे स्टूडेंट्स हैं उन सबकी एंग्जाइटी मैं ख़त्म करने वाला हूं और उनको बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन भी बताऊंगा कि उनको इस मार्केट के अंदर करना क्या चाहिए, जैसी मार्केट अभी बिहेव कर रही है।
सबसे बड़ी बात, जो लोग मार्केट में नए हैं या दूसरों की अभी तक ट्रेडिंग टिप्स के ऊपर डिपेंड होते हैं तो उनको इस मार्केट से डर लग रहा होगा। लेकिन मेरे जैसे जो ट्रेडर्स हैं या फिर आप में से बड़े सारे लोग जो एक्सपीरियंस्ड हैं उनको खुश होना चाहिए। अब देखो खुशी की बात है क्या यार, क्या बताओ, एक बात बताओ, क्या हम पूरे सालों साल वेट नहीं करते रहते हैं कि कोई भी जो स्टॉक है, crypto है वगैरह, वो हमें इतना सस्ता मिल जाए? हमारी क्या अक्सर ये कंप्लेंट नहीं रहती है कि मेरे दोस्त तो बहुत ज़्यादा पैसे लगाते हैं, मेरे पास इतने पैसे ही नहीं होते यहाँ पर लगाने के लिए इसमें। तो यहाँ पर जब ये मार्केट इतनी नीचे आ गई है तो ये तो आपके लिए खुशी की बात होनी चाहिए कि that your generation is having this opportunity कि आप इतने डिप में बाय करो और आप सोच भी नहीं सकते हो कि आप कितने प्रॉफिट में होके। लास्ट टाइम इतने डिप में मार्केट था नीचे, ईयर देखो 2020 में, अगर आपको 1 अक्टूबर और अभी हम नवंबर में बैठे हैं, सेम ये चीज़ 2022 में जब आपको यहाँ आती हुई दिख रही है तो आप ये अफसोस क्यों कर रहे हो? लोगों ने तो ये भी कह दिया था यहाँ पर तो कुछ भी नहीं, अभी तो यहाँ पर है। ये चीज़ ना यहाँ आ गई थी, इधर यहाँ थी, देखो आपके सामने मैंने बनाया इसको, इस लेवल पर होकर आई है मार्केट। तो अगर मैं इसको रुपीस में दिखाऊं, बगल में देखो, यहां आपको दिखेगा, just wait a minute, chart में कुछ फॉल्ट है I think. इधर देखिएगा आपको, ये देखो $2951 का इधर तक था और अभी तो फिर भी $16,719 का है। तो घबराने वाली तो बात ही नहीं है। और एक बात अगर मैं और बताऊं, बीटीसी ने जब अपनी जर्नी स्टार्ट करी थी bitcoin ने, मैं तो उसको ऐसे ही बोलूंगा, $1 से स्टार्ट करी थी। हम ये चीज़ कैसे भूल सकते हैं, $1 से स्टार्ट करी थी, आज तो फिर भी कम से कम कहाँ किस लेवल पे ट्रेड कर रहा है ये भी तो सोच के देखो। उसके ऊपर से ये कोई नई बात नहीं है, ये कोई नई बात इसलिए नहीं है, देखो हम प्रॉपर तरीके से अगर देखें तो सेलिंग प्रेशर जो यहाँ पर चला आ रहा है, मैं पहले बीटीसी का चार्ट आपको bitcoin का चार्ट इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग बाकी सारे क्रिप्टोज बिहेव करते हैं। इसका जो लेवल है वो इस सप्लाई जोन से चला आ रहा है, यहाँ से पूरा का पूरा ये सेलिंग प्रेशर जो है ये कंटिन्यू है।
यहां से ही ये पूरा का पूरा जो सेलिंग प्रेशर है ये कंटिन्यू होते हुए आपको दिख रहा है, इसी लेवल से, इस जोन से, जो कि यहां तक होते होते इधर तक चला आया। इंस्टीट्यूशंस ने क्या करा, साल 2020 में यहां पर अपने इस रेंज पर अपने पूरे के पूरे जो ऑर्डर्स थे वो उन्होंने बाइंग ऑर्डर्स यहां पर लगाए। इंस्टीट्यूशन ने इस जगह पर अपने बाइंग ऑर्डर्स लगाए और उसके बाद मार्केट को ऊपर ले गए। लोगों ने कहा ये बुल रन है पूरा का पूरा। सेलिंग प्रेशर यहां तक आया था, सिर्फ यहां तक, और लोगों की हवा टाइट हो गई थी। उसके बाद इन्होंने दोबारा मार्केट को उठाया। लोगों की उम्मीद बहुत ज़्यादा जाग चुकी थी क्योंकि bitcoin अपना ऑल टाइम हाई लगा चुका था इस वाले पॉइंट के ऊपर, इस वाले पॉइंट के ऊपर, और इसके बाद अब ये नीचे आना स्टार्ट कर रहा है। ये नीचे आना स्टार्ट कर रहा है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप इसको भर भर के क्रिप्टोज को बाय कर लो, क्योंकि ये काइंड ऑफ एक तरीके से आपको मंथली और ईयरली के पास की डिमांड जोन में देखने को ही मिल रहा है। और इसके बाद भयंकर लेवल पे, अगर मैं तो ये कह रहा हूँ कि अगर ये इस लेवल तक भी आता है, ये अगर इस लेवल तक भी आता है कोई बात नहीं, this is a time to buy in every dip. और ये आ सकता है इस लेवल तक, ये आ सकता है इस लेवल तक। This is a time to buy in every dip. जितनी बड़ी बड़ी कैंडल बनाकर ये नीचे आ रहा है, यहाँ पर होगा क्या, ये गेम ऐसी चल रही है कि ये यहाँ से नीचे आने वाला है। इस लेवल तक मान लो ये आ गया, इसके नीचे भी आ सकता है, लेकिन इस लेवल तक ही आ गया, मान लेते हैं हम एक बार को। ये जब यहाँ तक आया ना, तो इंस्टीट्यूशंस कर क्या रहे हैं इस गेम, इस पूरी के पूरे मार्केट को हम जानते हैं कि इंस्टीट्यूशंस चलाते हैं। ये यहाँ से प्रॉपर सप्लाई जोन से इसको चलाकर आ रहे हैं। ये यहाँ पर आए, यहाँ पर आए, यहाँ पर आए, ठीक है। अब जब बुल रन स्टार्ट होता है ना, जैसे अब दोबारा जब ये मार्केट यहाँ से रिवर्स बैक करना या कहीं से भी किसी भी पॉइंट से जब ये स्टार्ट करेगी ना, तो हमेशा जब मंथली से प्राइस चलती है ना, तो वो मंथली के सप्लाई जोन से अगर प्राइस चलती है तो वो मंथली के डिमांड जोन पे आके रुकती है। और यहाँ से जब ये मंथली की डिमांड जोन से चलना स्टार्ट होगी तो ये मंथली के सप्लाई जोन पे जाके रुकेगी। तो कोई भी चीज़ इसको यहाँ तक ऑल टाइम एक और इसके बाद एक और नया बीटीसी एक नया हाई लगा देगा, बीटीसी एक नया हाई लगाकर आ जाएगा। बीटीसी हो सकता है इस बारी यहां तक पहुंच जाए, इस रेंज तक पहुंच जाए इस बारी। और ये इसकी रियलिटी है, ये इसकी रियलिटी है। इस रियलिटी को जानने के लिए एक बारी इंडियन स्टॉक मार्केट में हम लोग चलते हैं और यहाँ पर एक मैं आपको सेक्टर दिखाना चाहूंगा निफ्टी मेटल का।
निफ्टी मेटल का चार्ट हमारे पास यहाँ से अगर आप देखेंगे ऊपर आता है, सब कुछ लिखकर देखो, ईयर लिखकर आएगा यहाँ पर 2011 से अवेलेबल है और मैंने मंथली का चार्ट खोल रखा है। ओके, जिस टाइम पर निफ्टी मेटल जो है ये पूरा का पूरा सेक्टर है, पूरा का पूरा सेक्टर है। जब ये हमारे पास आता है तो ये इतना लो लगाकर आता है, ध्यान से देखना, ये इतना लो लगाकर आता है। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे, देखो इस पॉइंट पर मैं रखूंगा इस लाइन को और ये यहाँ तक का ये लो लगाकर आता है। ओके, यहाँ तक का इसने लो लगाया, उसके बाद ये हाई जाता है यहाँ तक, इधर तक। लोगों की एक्सपेक्टेशन अच्छी खासी बढ़ गई। जैसे ही नीचे गिरना स्टार्ट हुआ ना और इसने एक ऑल टाइम लो लगाया, लोगों के लूज मोशन से स्टार्ट हो गए, ये एक नया लो लगाकर आ गया। लेकिन नया लो लगाने के बाद जब ये यहां से उठा, जब इसमें दोबारा बुल रन आया तो इसने नया हाई लगा दिया यहां तक का, और इसको मिटा देते हैं ये। उसके बाद ये दोबारा नीचे आता है और एक ये नया लो लगाता है। लोगों की एक्सपेक्टेशंस फिर, साइकोलॉजी फिर खराब, न्यूज़ में बड़ी बड़ी मार्केट बातें आने लग गई कि इस सेक्टर से जुड़े जितने भी स्टॉक्स हैं ये सारे के सारे जो आपको दिख रहे हैं, Apollo hospital, national aluminium, Ratnamani, SAIL, Tata steel, Vedal, Welcorp, Hind Copper, Hindalco, Adient, Adani enterprises, ये सारे के सारे अब बर्बाद होने वाले हैं और ये सारे के सारे इंडिया से ख़त्म हो जाएंगे। जब ऐसी न्यूज़ यहाँ पर चली, आप हमेशा इसका पैटर्न देख रहे होगे, ये एक लो लगा रहा है और ऑल टाइम हाई लगा रहा है, फिर एक नया लो लगा रहा है, फिर एक नया हाई लगा रहा है, और इस बार देखो इसने कि नया हाई लगाया इस लेवल का, यहां तक का। उसके बाद ये नीचे आया, एक नया लो तो क्रिएट नहीं कर पाया, लेकिन ऑलमोस्ट एक नए लो के पास आ गया, क्योंकि ये इस बारी इस डिमांड जोन में आया। Rally base, drop base and rally, बिल्कुल बिल्कुल यहां पर आया है, पूरा सेक्टर आ गया यहां पर। और अब देखो ये नया हाई यहां पर लगाकर आया, ये नीचे आने ही वाला था जस्ट, ये नीचे जस्ट ये आने ही वाला था, लेकिन ये पूरे तरीके से आया नहीं नीचे और ये यहीं से ये दोबारा ऊपर जा रहा है। अब ये जब इतना ऊपर जा रहा है, ये पूरा सेक्टर है, मान लो अभी ऐसा मान लो इसको कि ये ना यहां से, यहां पर देखो क्या लिखा हुआ है, 1444, 1444 से चलता हुआ इसने हाई लगाया, इसको मिटाते हैं, इसने हाई लगाया यहां तक का 6831, ऑलमोस्ट ये 4 गुना हो गया, 3 से 4 गुना हो गया ऑलमोस्ट। ये इतनी महंगी रेंज पर कोई बाय नहीं कर सकता। अगर ये ऊपर जाता रहेगा तो एक बार बताओ फिर हम जैसे लोग कब कब बाय करेंगे बताओ? ये मार्केट तो फिर हमारे लिए है ही नहीं। सबको मौका मिलता है, मौका इन the sense के इंस्टीट्यूशंस की गेम की वजह से ये सबको मौका मिलता है। वेट अ मिनट, इंस्टीट्यूशंस की गेम की वजह से सबको मौका मिलता है कि एक बार कोई सी भी सेक्टर या कोई सी भी एक चीज़ एक नया लो लगाती है, फिर एक हाई, फिर एक नया लो, फिर एक नया हाई, फिर एक नया लो, फिर एक नया हाई, फिर एक लो और फिर एक ऑल टाइम हाई। यानी कि ये सारी चीज़ें यहाँ से होते होते ऐसे जाती हैं और ये सारी चीज़ें यहाँ से होते होते नीचे आती रहती है। हर एक मार्केट ऐसी ही चलती है, ऐसी ही चलती रहेगी। और ये तो फिर भी सेक्टर है, ये तो फिर भी दोस्तों सेक्टर है, पूरा का पूरा सेक्टर है। यानी कि इन सारे स्टॉक से मिलकर मैंने आपको ये निफ्टी मेटल का चार्ट दिखाया है। निफ्टी मेटल आप ऊपर देख रहे होगे, पूरा का पूरा सेक्टर है यहाँ पर। इधर ये जैसे ये निफ्टी मेटल है, निफ्टी प्राइवेट बैंक है, निफ्टी रियलिटी है, निफ्टी मीडिया है, ये पूरा का पूरा ऐसा सेक्टर है ये। अगर सिर्फ मैं आपके सामने अभी crypto market, Nifty crypto market और इंडियन स्टॉक मार्केट काफ़ी सिमिलर चलती है। अगर मैं सिर्फ आपके सामने अभी निफ्टी 50 का चार्ट खोलूँ ना, अभी यहाँ से देखो ये कहाँ से चल रहा है, ये कहाँ से चला है, साल 2003, ये जब इधर लो पर था ये साल 2008-9, उसके बाद ये ऊपर बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, नीचे भी आता है बार बार, लेकिन अभी अपने ऑल टाइम हाई पर है। हमेशा crypto market और इंडियन स्टॉक मार्केट पैरेलली चलती है और निफ्टी 50 एक इंडेक्स होता है बेस्ट 50 कंपनीज का, हमने डिस्कस करा था इसको। और ये अब पैरेलली नहीं चल रही है, ये अभी ऑल टाइम, ये अपने एक नए लो लगाने के चक्कर में या फिर लो पर डिमांड जोन पर आ रहा है, और इसके साथ क्या हो रहा है कि निफ्टी अपने ऑल टाइम हाई पर है। इसमें हल्का सा भी करेक्शन आया ना, करेक्शन का मतलब होता है नीचे गिरा, और ये गिरेगा भी, बल्कि हमें तो विश करना चाहिए कि पूरा का पूरा ये जो है ये यहाँ तक पहुंच जाए, कितना कुछ चीप हो जाएगा हमारे लिए। एकदम से कोई चीज़ नहीं गिरती कि एकदम से इतनी बड़ी कैंडल यहाँ पर मिलकर गिर जाए, लेकिन यही जब चीज़ें नीचे आने लग जाती है ना, अभी जैसे बड़ी सारी खबरें आ रही हैं कि इंडिया जो है 5th largest economy बन गया है, ये बन गया है, वो बन गया है, यही सब चीज़ें फिर नेगेटिव हो जाएंगी। इंस्टीट्यूशंस यही सब चीज़ें जानबूझकर मीडिया में नेगेटिव दिखाने लगेंगे।
अभी यहाँ पर सब लोग बाय करने में लगे हुए हैं, यहाँ पर सब लोग बाय करने में लगे हुए हैं कि अभी जो है इंडिया जो है वर्ल्ड की 5th largest economy बन गया है, सारे के सारे अभी ऑल टाइम हाई पर है। लेकिन अभी आप छोटे मोटे जो स्टॉक्स हैं अगर आप उनको भी उठाकर देखो तो वो सारी चीज़ें कितनी महंगी चल रही हैं। आप सोच के देखो, सोच के क्या देखो, मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, इधर देखो, मैं आपको टाटा एलेक्सी का स्टॉक दिखाता हूँ। इसका प्राइस देखो ये कहाँ तक गया था, 10,760 रुपये। ये चलना कहाँ से स्टार्ट हुआ था? 502 रुपये से। 502 रुपये से चला था साल 2020 में। Can you imagine कितने गुना आपका पैसा हो गया ये। लेकिन अब ये कहां पर अभी चल रहा है? 6,830 रुपये पे। मार्केट हमेशा ऐसे ऐसे रही है। अगर ये हमेशा इतना ऊपर जाता रहेगा जाता रहेगा कोई भी शेयर, तो कोई बाय कैसे करेगा बताओ जरा। यहां पर भी तो किसने बाय करा होगा ना। अब गेम को समझाता हूं होता क्या है। इंस्टीट्यूशंस ना ऐसे ही हमेशा करते हैं कि पहले वो ना यहाँ पर अपने बाइंग ऑर्डर्स लगाते हैं इस जगह पर ना, इस जगह पर मैं इसको ग्रीन कर देता हूँ, यहाँ लगे इंस्टीट्यूशंस के बाइंग ऑर्डर्स जो कि वो लगा कर गए एक रेंज में ऐसे ऐसे करते करते ये धीरे धीरे क्या हो रहा है कि उनके बाइंग ऑर्डर्स एग्जीक्यूट हो रहे हैं। हम बाइंग एंड सेलिंग के बारे में बस हमारा जो लेक्चर आने वाला है उसमें हम पढ़ने वाले हैं, जितने लोग नहीं जानते हैं। 2020 में उन्होंने यही चीज़ करी, 19 से लेकर 20 तक वो अपने बाइंग ऑर्डर्स लगाते रहे, साल जुलाई से लेकर अक्टूबर 20 तक ये अपने लगाते रहे बाइंग ऑर्डर। इसके बाद एक भयंकर लेवल पे बुल रन देखने को मिला crypto market की, जो वाहवाही हुई। आप पुरानी खबरें वगैरह उठाकर देखो, थोड़ा सा करेक्शन आया था, लोगों के सेंटीमेंट दोबारा से डगमगा गए थे, लेकिन फिर ही ऊपर गया। और जब इस मार्केट ने एक नया हाई लगाया, जब इस मार्केट ने एक यहां पर जाकर एक नया हाई लगाया, तो उसके बाद और वाहवाही होने लग गई इसकी। अब जब ये नीचे आने लगा है ना, और आज के दिन इसके सेंटीमेंट्स ना इतने नेगेटिव होंगे ना, इतने नेगेटिव, यहां पर देख लो जरा, सिर्फ मैं ये लिखूंगा bitcoin यूट्यूब पे आपके सामने, और यहां देखो क्रैश बॉटम पे है, drama continues, bitcoin collapses, falls to this, will bitcoin bounce back. लेकिन कुछ होशियार लोग बहुत अच्छी बातें भी कर रहे हैं, this crash will make many millionaires.
Crypto circulation, why I sold all my bitcoin, ये सब इंस्टीट्यूशंस का गेम है, सब इंस्टीट्यूशंस का, ये फियर पैदा करने के लिए, फियर पैदा करने के लिए। This crypto crash could get much worse, ये तो हो गई यूट्यूब की बात। चलते हैं गूगल न्यूज़ पे। bitcoin फॉल्स इतने इतना, ठीक है, Bitcoin is falling again due to FTX crisis in the crypto market. कुछ भी ऐसा नहीं होता है कि कोई क्राइसिस की वजह से ऐसा होने लगा हो, इतना फॉल हो गया, इथीरियम इतना गिर गया, हर जगह मतलब ये नेगेटिव सेंटीमेंट्स मतलब फैलाए जाते हैं इंस्टीट्यूशंस के द्वारा न्यूज़ की फॉर्म में, न्यूज़ की फॉर्म में। FTX crisis नाम से अभी कुछ आ गया, इससे पहले जब क्रैश आया था तो रशिया यूक्रेन का नाम दे दिया था। Over 344 million liquidated as Bitcoin Ethereum continues to drop. इतने लोगों ने अपना पैसा गवा दिया, गवा क्या दिया, वो एग्जिट कर गए, एग्जिट कर गए। अब मैं ये समझाता हूँ गेम हुआ क्या। इंस्टीट्यूशंस जो हैं यहाँ पर अपने बाइंग ऑर्डर जब लगाकर जाते हैं ना, तो अब जब उन्होंने बाइंग ऑर्डर यहाँ पर लगाए और सबने बाइंग करे ऊपर ऊपर से वो करके, अब क्या वो पागल है कि अपने प्रॉफिट के चक्कर में दूसरों को प्रॉफिट कमवा कर जाएंगे? इस रेंज में जब यहाँ से मार्केट गिरना शुरू हुई, और मैं इसको बना देता हूँ रेड, यहाँ से इंस्टीट्यूशंस अपने सेलिंग ऑर्डर लगाना शुरू करे, और सेलिंग ऑर्डर से अब आप कहोगे इनको फायदा क्या होता है, जितने लोगों ने बाय कर रखा था ना, तो हर गिरते हुए ड्रॉप के साथ ना जिन लोगों को बिल्कुल भी नॉलेज नहीं होती ना, वो अपनी होल्डिंग्स निकालते चलेंगे कि यार मेरा 10 लाख का यार वो था, 1 लाख पर आ गया, कम से कम यार 1 लाख तो बच जाए कम से कम मेरा यार। अब उन्होंने बाय यहां पर कर रखा होता है ऑल टाइम हाई पे जाकर। इस जगह पर जब बाय करोगे उसके बाद हल्की सी भी करेक्शन आएगी तो लोगों के लूज मोशन तो लगेंगे ही लगेंगे। और उसके बाद ये नीचे आ रहा है। अब ये नीचे आ रहा है तो मैं वही तो बता रहा हूं कि ये वाली चीज तो बहुत एक अच्छी है, सस्ती हो रही है सारी चीजें। अब ये तो मैं आपको बीटीसी का चार्ट दिखा रहा हूं, ठीक है। अभी हम बात करते हैं माना की, डिसेंट्रलैंड की। कई लोग कह रहे हैं कि पूरा का पूरा crypto market ना जीरो हो जाएगा। कैसे हो जाएगा जीरो? कैसे हो जाएगा जीरो? ये मान लो कि बहुत नीचे जा रहा है, लेकिन अब जब ये यहां पर था ना, अब इसको देखना, मैं INR के अंदर करके दिखाता हूं। जब ये यहां पर था ना, इस जगह पर देखना, इधर देखो, जब ये 442 रुपीज का था ना, तब लोगों को बहुत अच्छा लग रहा था। आज ये 40 रुपए का है तो लोगों को बेकार लग रहा है। मतलब जब किसी के पास ये कब गया, ये गया था 1 नवंबर 2021 को। आज हम दोबारा नवंबर में बैठे हुए, पूरे एक साल के बाद मार्केट हमें मौका, वाह यार देखो, 1 नवंबर 2021, 1 नवंबर 2022, ये नवंबर की कैंडल है, मंथली कैंडल पे हम लोग।
मंथली टाइम फ्रेम पे है। पूरे एक साल के बाद जब मार्केट हमें मौका दे रही है, और ये गई भी तो यहीं से थी 1 जून 2021 से, जब ये यहां से यहां गई थी, जब ये इधर था और नीचे था, ये देखो यहां पर बनाकर दिखाऊं मैं, एक लाइन मारता हूं, वैल्यू आएगी इसकी, ये समथिंग लाइक कितने पे था इसका लो, जो इसने लो लगाया 26 रुपए का। जब ये 26 से 442 पर गया तब लोगों को बहुत मजे आए, लेकिन यहां से आने में अब लोगों की हालत खराब हो रही है। This is the best time to do investment, क्योंकि जब हम पूरे साल रोते रहते हैं कि हमारे पास पैसा नहीं है, या 100 कॉइन्स एक साथ मेरे पास आ नहीं पा रहे, 200 आ नहीं पा रहे, 400 में जो चीज़ एक आ रही थी अब 400 में 10 आ सकती है, 10 आ सकती है। और इसको रोकने वाला यहाँ तक कुछ नहीं होगा। ये ऑल टाइम हाई लगाएगा इस बारी, मैं बता रहा हूँ। ये सारे के सारे जितने क्रिप्टोज हैं ऑल टाइम हाई लगाएंगे, इनको यहाँ तक जाने से कोई नहीं रोक सकता। और तब फिर दोबारा आना शुरू हो जाएगा कि ये बहुत अच्छा चल रहा है मार्केट, वो चल रहा है। और फिर ना लोग क्या करते हैं कि इस रेंज में जाकर बाय करना स्टार्ट करते हैं जब ये मार्केट ऑल टाइम हाई होती है। इस रेंज में ये टाइम होता है बाइंग करने का, इन्वेस्टिंग करने का। We are traders, लेकिन ये जो अपॉर्चुनिटीज मैं आपको बता रहा हूँ this is for investing. अच्छा, अब इसमें एक लोगों की आइडियोलॉजी और आती है, क्या आती है, इसको थोड़ा सा हटाते हैं। एक लोगों की आइडियोलॉजी और ये आती है, हमने बाय कर रखा है, हफ्ता हो गया, लेकिन ये थोड़ा बहुत नीचे और आया जा रहा है और ये यहां से एकदम से ऊपर क्यों नहीं उठ रहा है। देखो इंस्टीट्यूशंस जो है ना, यहां पर अपने जो ऊपर से, ध्यान से सुनना, यहां से जो अपने ऊपर से वो सेलिंग ऑर्डर लेकर जो आए हैं वो यहां पर एग्जीक्यूट भी तो करेंगे। आप कहीं से सामान लेकर आते हो तो जब बेचने के लिए दुकान पर, तो आप अपनी पेमेंट वगैरह मिलने का वेट नहीं करोगे। तो यहां पर ना कुछ टाइम तक कंसोलिडेशन चलेगी। अभी यहां कंसोलिडेशन चलेगी किस बात की, सेलिंग ऑर्डर्स होंगे एग्जीक्यूट, सेलिंग ऑर्डर्स होंगे एग्जीक्यूट। और मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुनो, सेलिंग ऑर्डर्स के एग्जीक्यूट होने के बाद यहां पर लगेंगे फ्रेश बाइंग ऑर्डर्स, और फ्रेश बाइंग ऑर्डर्स लगने के बाद देख लेना, चाहे भली देख लेना, मुंह जबानी है मेरी, ये वीडियो आपको दोबारा मिलेगी अभी कुछ महीनों बाद, और तब आप देख लेना इसको, जब जैसे ही फ्रेश बाइंग ऑर्डर्स लगने स्टार्ट हो, कुछ टाइम के लिए घूमेगी, हो सकता है हफ्ता 10 दिन, या फिर बहुत जल्दी भी, या फिर हो सकता है 1-2 महीने के लिए, 2.5-3 महीने के लिए रेंज बाउंड होकर रह जाए मार्केट, और फिर जाना यहाँ से ये स्टार्ट हो, फिर ये जाना यहाँ से स्टार्ट हो, या हो सकता है जल्दी भी चली जाए, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस पहले अपने यहाँ पर यहाँ तक आ गए ना, अभी ये थोड़ी मार्केट यहाँ पर घूमेगी ऐसे कुछ दिन तक। वो इसलिए घूमेगी कि ऑर्डर्स फुलफिल होंगे और नए ऑर्डर्स लगेंगे। रेड वाले जो मैंने मार्क करे फॉर एग्जांपल, इसको समझ लो कि सेलिंग ऑर्डर्स फुलफिल होंगे, यहाँ से सेलिंग ऑर्डर्स फुलफिल होंगे, इसको लाइन को हटा देते हैं, कहीं से भी जहां से आ रहे हैं सेलिंग ऑर्डर्स यहाँ पर फुलफिल होंगे और buying orders, fresh buying orders लगेंगे, जैसा कि यहां पर हुआ था।
इधर मार्केट देख रहे हो, कुछ टाइम के लिए रेंज बाउंड हो गई थी बीटीसी की, ऑर्डर्स लगे लगे और उसके बाद देखो बूम। इसका चार्ट जो मैंने आपको दिखाया, ये निफ्टी मेटल पूरा का पूरा जो मैंने आपको सेक्टर दिखाया, ये मंथली का चार्ट है, मंथली का चार्ट है। तो यहाँ क्या हो रहा है, ऑर्डर्स लगे, यानी कि पूरे मंथ के अंदर ये ना एक रेंज फंस कर रह गई, एक कैंडल एक मंथ की है, एक कैंडल एक मंथ की है। इसको अगर मैं आपको जस्ट वेट अ मिनट, इसको अगर मैं आपको ये है, अब मैं वीक पे जा रहा हूँ, ये हम वीक पे आ गए ना, और यही देखना, अब मैं डेली पे जाऊंगा। मार्केट यहाँ इतने दिनों के लिए फंस कर रह गई, इतने दिनों के लिए यहाँ मार्केट फंस कर रह गई, और लोगों को लगा एक दिन, अभी एक एक कैंडल एक एक दिन की, और लोगों को लगा अब इसका कुछ नहीं हो सकता, अभी गया अभी गया, यहाँ तक आया तो बस लोगों के लूज मोशन स्टार्ट। और उसके बाद यहाँ तक ही आया ना, फंस कर रह गई थी मार्केट, नीचे नीचे घूमे जा रही थी इधर उधर, हल्की फुल्की नीचे आती है, मतलब मैं वही कह रहा हूँ, डरने की कोई बात ही नहीं है, हल्का फुल्का नीचे आए, आपने जहाँ लगा दिया है हर डिप पे भी बाय कर सकते हो, जहाँ लगा दिया छोड़ दो उसको, कोई बात नहीं। लेकिन ये यहाँ पर आई और उसके बाद देखना अब क्या होगा, ये देखो, ये देखो, यहाँ पर लोगों ने तो पूरा कॉन्फिडेंस उनका खत्म, और ये देखो कितने से कितने पर, 1596 से 3543, डबल से भी ज्यादा। ऐसा ही होता है और ऐसा ही होता रहेगा। और उस टाइम पर चाहे पुराने कोई से भी देख लो, अभी जैसे मैं आपको एक दिखाता हूँ, निफ्टी मीडिया पे चलते हैं, कोई सा भी देख लेते हैं। निफ्टी मीडिया तो चलो ठीक है, किसी उस पर चलते हैं अच्छे सेक्टर पे, निफ्टी पीएसयू बैंक पे चल लेते हैं, चलो ठीक है, पीएनबी पे चलते हैं।
मैं इसके मंथली टाइम फ्रेम पर आ गया। यही पीएनबी जो है 44 रुपये, 42 रुपये, 40 रुपये के आसपास आपने लोगों ने लिया, ये एक टाइम पर 297 का था, 278 का था। अरे मंथली ये था, यहाँ तक 280 रुपीज़ का था ये, 280 रुपये का। आज यहाँ पर पैसा लगाने से पहले इतना सोचना क्यों है? जो चीज़ 280 रुपये में एक मिल रही थी, आप सोच के देखो कि 44-40 रुपये में कितनी मिल सकती है। और जो उसका पूरा सेक्टर है ना, इसके पीछे रीजन क्या रिस्पॉन्सिबल है। Control+I, हाँ ये है निफ्टी पीएसयू बैंक। पूरे सेक्टर का चार्ट देखते हैं एक बारी, पूरे सेक्टर का जितने बैंक हैं निफ्टी पीएसयू बैंक में, हम इसका चार्ट देखते हैं। और ये मंथली टाइम फ्रेम हमारे पास इसका चार्ट है यहाँ से अवेलेबल साल 2011 से। ये देखो, इसने यहाँ पर जैसे ही ओपन हुआ इसने लगाया यहाँ पर ये हाई, उसके बाद कॉन्फिडेंस लोगों का ख़त्म यहाँ तक, फिर ये यहाँ तक गया ऊपर, पुराने वाले को मिटाते चलते हैं, फिर इसने एक नया लो लगाया, ये कहाँ से आ गया, फिर इसने एक नया लो लगाया यहाँ तक का। उसके बाद ये ऑलमोस्ट अपने उसी हाई पॉइंट के पास था, यहाँ पर इसने लगाया, फिर ये वहीं से चला, उसी लाइन से चला एक्चुअली ये जहाँ तक गया, और फिर ये वहीं पर जाकर पहुंचा ये दोबारा बिल्कुल उसके पास। इस बार लेकिन नया लो लगा दिया यहाँ पर, और लोगों का कॉन्फिडेंस खत्म, मार्केट में बुरी बुरी अफवाह आना शुरू, निफ्टी पीएसयू बैंक चले गए, वो चले गए। देश जिस पे चल रहा है, देश जिस पे चल रहा है, वो बैंक क्या डूब जाएंगे? वो बैंक क्या डूब जाएंगे? नहीं ना। अब देखो क्या है, अब आप कहोगे कि निफ्टी पीएसयू बैंक सर पूरा का पूरा जो सेक्टर है इतना ऊपर हो गया है, जितना ऊपर हो गया है, लेकिन ये जो अभी हमने पीएनबी देखा वो उतना नीचे है। तो यही होती है कुछ कुछ अपॉर्चुनिटी कि निफ्टी पीएसयू बैंक जो है उसका ग्राफ अब दोबारा से ऊपर है। अब इसमें बड़े सारे जो बैंक्स हैं, फॉर एग्जांपल जैसे सबसे टॉप का दिखाता हूँ जो अभी बहुत अच्छे दिन जैसे चल रहे हैं, जिसके किसी की बात करो, इंडिया बैंक की बात कर लो, ये देखो जैसे निफ्टी पीएसयू बैंक पूरा सेक्टर चल रहा है ना, ये भी अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। अब जो नहीं चलते हैं ना, ये होते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए बढ़िया, ये होते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए बढ़िया, लाइक पीएनबी। ये अभी जैसे सेक्टर काम कर रहा है वैसे नहीं चल रहा, सेक्टर तो यहां तक पहुंच गया पूरा का पूरा सेक्टर यहां तक पहुंच गया है, लेकिन ये नहीं चला अभी तक इतना।
ये अभी तक इतना नहीं चला। अब ये टाइम होता है इन्वेस्टमेंट का, जब ये इतना नीचे लो ट्रेड कर रहा है, अगर आप देखो यहाँ पर इतना नीचे लो ट्रेड कर रहा है, तो ये आपको कितने गुना रिटर्न देकर जाएगा, आप ये तो सोचो, आप ये तो सोचो। और पूरा सेक्टर अभी इसके सपोर्ट में। सेम चीज़ मैं आपको यही आइडियोलॉजी आपकी बिल्ड करने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है कि जिसकी वजह से लोग पैनिक कर रहे हैं, कुछ भी नहीं हुआ है। और ये चीज़ आप आराम से समझ गए होगे कि यहाँ पर ये पूरी की पूरी रेंज में अगर ये आएगा भी ना, हो सकता है यहीं से भी लौट जाए, ये भी हो सकता है कि यहीं से लौट जाए, लेकिन बेस्ट रेंज जो मैं मान के चल रहा हूँ ना, वो है ये वाली, ये यहाँ तक। और अगर यहाँ तक नहीं तो एक ये जो रेंज है, एक ये वाली, कोई बात नहीं। और इसके बाद देखना फिर मैजिक, जब ये पूरा का पूरा पैसा, अच्छा मैं बता रहा था कि नीचे क्यों लाते हैं, ये पूरा का पूरा पैसा जब ये सबका खत्म करवा देंगे, यहाँ पर सब लोग एग्जिट करते जाएंगे करते जाएंगे करते जाएंगे, तो बस इन्होंने अपना सेलिंग ऑर्डर यहाँ पर लगा रखा था और वो फुलफिल होते जा रहे हैं क्योंकि लोग एग्जिट करते जा रहे हैं, और ये हो जाते हैं खरबपति अरबपति ट्रिलियनियर या उससे भी ज़्यादा। और फिर ये यहाँ पर फ्रेश बाइंग ऑर्डर्स लगाते हैं, फ्रेश बाइंग ऑर्डर्स लगाते हैं यहाँ पर। और ये मार्केट शुरू से ही ऐसे बिहेव करती है। देखो ना, पास्ट हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है तो हमारे पास, वीकली बेसिस पे भी ऐसा ही होता है, वीकली बेसिस पे भी ऐसा ही होता है। ये देखो, ये चीज तो चली आ रही है, ये देखो आपके सामने, यहां पर गई, ये अरे एक मिनट, यहां पर गई, फिर नीचे आई, फिर ऊपर गई, फिर नीचे आई, उसके बाद फिर से इसके ऊपर जाना, फिर नीचे आना, फिर ऊपर जाना, फिर नीचे आना। ये अफवाहें तो चलती रहेंगी। जैसे ही नीचे आएगा ना, यहाँ पर कोई क्राइसिस हो गया, कोई बैंक फेल कर गई, रशिया यूक्रेन का वॉर स्टार्ट हो गया, ये ऐसी ऐसी खबरों की वजह से कैसे, यार एक बात बताओ, रशिया यूक्रेन का युद्ध उधर हो गया, मैं अपनी सेलिंग, मैं अपनी होल्डिंग क्यों निकाल दूंगा, मैं अपनी होल्डिंग क्यों निकाल दूंगा? हमारे देश में बजट आ रहा है, ये तो चलो बाहर की मार्केट है, हमारे देश में बजट आ रहा है, या फिर नई सरकार बनने जा रही है, या फिर प्राइम मिनिस्टर की हत्या हो गई, मैंने जो अगर PNB bye कर रखा है तो मैं इसको बेच दूंगा। मैं क्या लिंक है इसका, क्या लिंक है इस बात का?
क्या लिंक है? और लोग फिर यही बोलते हैं, जैसे ऑल टाइम जैसे ये लोग है ना, अरे जो PSU banks है ना, मतलब ये पूरा का पूरा जो सेक्टर है ना, ये देखो निफ्टी PSU bank ऊपर लिखा हुआ है ना यहाँ पर, इसमें आता है अरे निफ्टी PSU bank खत्म, वो खत्म। कैसे खत्म? सरकारी बैंक खत्म हो जाएंगे तो इस देश में ट्रस्ट कौन करेगा और इन्वेस्टर्स कौन आएगा? बाहर से कभी कोई इन्वेस्ट करने की सोचेगा अगर ये सरकारी बैंक ही अगर देश में खत्म हो गए? सरकार तो जब किसानों का कर्जा माफ कर सकती है तो इन बैंकों को तो भागते भागते बचाएगी। और RBI नहीं बैठा क्या? बस यही बाकी रह गया हमारे देश में कि RBI में ट्रेड नहीं होता, वरना उसका भी पता चला ट्रेडिंग चार्ट बन जाए। और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, मैं सच बता रहा हूँ। ये जो ऐसी चीज़ें होती हैं जो ऑल टाइम लो आपको देखने को मिलती है, ऐसा नहीं कि अंदर तुम किसी में भी बाय कर लो। अब जैसे फॉर एग्जांपल आपको जो पेनी स्टॉक्स होते हैं या फिर जो पेनी क्रिप्टोज होती हैं लाइक शिबा इनु वगैरह, उसमें बहुत ज़्यादा नहीं लगाना चाहिए आपको, क्योंकि वहाँ पर मूवमेंट नहीं होती, इतनी ज़्यादा मूवमेंट नहीं होती। लेकिन इसके अलावा आप कुछ भी फॉर एग्जाम्पल sandbox की बात कर लो, sandbox ये आज एक ऐसा crypto है जो कि आपको मिल रहा है 50 रुपीज़ में। 50, जब एक टाइम पर ये भाई साहब 632 रुपीज़ के थे, तो सोच के देखो तब लोगों को बहुत अच्छा लग रहा था। और चला भी यहाँ से था, ये चला भी यहाँ से था पिछली बार कितने में, 10 रुपए से, 10 रुपए से चल के 632 हो गया था। कब चला था 10 रुपए से? जून 2021। मैं आपको बोल रहा हूँ ना, 21 में ही बुल रन आया था पूरा का पूरा। और देखो प्रूफ है आपके सामने हर चीज का। मार्केट ने फिर उसके बाद इंस्टीट्यूशंस ने अपने यहाँ पर पेंडिंग ऑर्डर्स जो है लगाना शुरू करे, बाइंग ऑर्डर्स। बाइंग ऑर्डर्स लगाने के बाद बूम, और उसके बाद सेलिंग ऑर्डर लगाते लगाते अब जब ये यहाँ पर आ रहा है, आने दो कोई बात नहीं, फुलफिल होंगे थोड़े टाइम के लिए। यहाँ पर फ्रेश बाइंग ऑर्डर्स भी लगेंगे और पुराने वाले जो ऊपर से जो नीचे इतनी मार्केट चली आ रही है, यहाँ पर फ्रेश सेलिंग ऑर्डर्स भी लगेंगे। लगने तो कोई बात नहीं, जो सेलिंग वो ऊपर से इस पॉइंट से जो करते हुए लेकर आ रहे हैं, इस पॉइंट से जो करते हुए वो लेकर आ रहे हैं, उनको एग्जीक्यूट भी तो करेंगे। सेल ऑर्डर्स अपने यहाँ पर फुलफिल नहीं करेंगे कि लो इतनी सेलिंग हो गई है, और फिर यहाँ से फ्रेश बाइंग ऑर्डर लगाकर दोबारा। ये मार्केट ऐसी ही बिहेव कर रही है और ऐसी ही बिहेव करती रहेगी इस टाइम पर। लेकिन जो ये जो फियर इंडेक्स है ना, crypto fear and greed index, ये ग्रीड इंडेक्स, ये आपको एक इंडेक्स देखने को मिलता है कि ये कितना ये चल रहा है। इस टाइम पर फियर सबसे ज़्यादा है। देखो ये जोन है, ये जोन है, ये फियर इस टाइम पर सबसे ज़्यादा है। सब कुछ देखो, फियर कल फियर था, पिछले हफ्ते फियर था, लास्ट मंथ एक्सट्रीम फियर था, और दुनिया का सबसे बड़ा स्टॉक ट्रेडर जिसका कोट मैंने अभी आपको ग्रुप पे भेजा था, ये be fearful when others are greedy. ध्यान से समझना इस लाइन को, be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful. सबसे पहले ऊपर वाले कोट को उनको समझते हैं, be fearful when others are greedy. इस पॉइंट पे सबको अच्छा लगता है, हर कोई बाय करने लग जाता है। ये अरे भाई 10 रुपए की चीज़ 632 की होगी, कर ले भाई, ये और ऊपर जाएगी, तेरे बच्चे नंगे नाचेंगे, करोड़पति बन जाएगा तो अरबपति बन जाएगा। पहली line, be fearful when others are greedy. ऐसे पॉइंट पर चुप होकर बैठ जाओ कि हमें नहीं पता ये ऑल टाइम जब हाई जा रही थी कितनी हाई जाएगी, मत बाय करो, बिल्कुल भी मत बाय करो, क्योंकि जिसने इस पॉइंट पे बाय करा ना उसके बाद से तो वो कभी रुका ही नहीं आना, और ये दोबारा 10 रुपए की पहुंचने की कगार पर पहुंच गया। और ऐसा पर्सन आपको लगता है, अब ये फियर इंडेक्स जो मैं दिखा रहा हूँ, हर चीज़ जो साइंटिफिकली मैं आपको प्रूव कर रहा हूँ, ये ना पूरे वर्ल्ड मार्केट का ना कितने लोग आज बाइंग करते हैं, सेलिंग करते हैं, उसके बेसिस पर ये इंडेक्स अपने आप बन जाता है, अपने आप बन जाता है। आप जैसे गूगल पे आके लिखोगे ना किसी भी चीज़ का, crypto fear and greed index, forex fear and greed index, Indian stock market fear and greed index, ये वैसे ही बन जाता है। और यहाँ पर लोगों को लगता है कि मार्केट ही खत्म होने लगी। ये तो देख रहे हो एक्सट्रीम फियर था, एक्सट्रीम फियर पिछले महीने एक्सट्रीम फियर। तो यहाँ पर बस वो हो गया। और अब दूसरी लाइन इनकी पढ़ो, be greedy when others are fearful. जब सबकी इस टाइम पर अभी फट रही है, हालत खराब है, भर भर के बाय कर लो, भर भर के बाय कर लो, क्योंकि जो चीज़ 10 रुपए से चलकर 632 से 32 की हो सकती है, जो 50 रुपए से चलकर अब वो कितने की होगी, you can't even imagine, you can't even imagine. ये हर चीज़ प्रीवियस हाई को तोड़ेगी ये जो अब यहाँ से चलेंगी इस बार, और इन्हीं चीज़ों का मौका रहता है। मैं वही कह रहा हूँ, अगर ये आपको 632 में एक मिल रहा होता तो आप बहुत खुश होते। इसकी बात कर लो, solana की बात कर लो, ये देखो जब ये यहां पर एक कॉइन 259 का था, $259 है ये तो, फिर भी INR देखते हैं ना, 19,000 20,000 का टच करके गया था ये। हाई देखो, ऊपर देखो, हाई देखिएगा, ये देखो यहां पर आएगा, हाई आएगा, ठीक है, 19447, 19,500 जब ये टच कर कर गया था तभी लोगों को बहुत अच्छा लग रहा था। मतलब एक चीज 20,000 रुपए की मिल रही है, बहुत अच्छी लग रही थी। आज ये 1100 रुपए की मिल रही है तो कदर नहीं है इसकी। और रियल मार्केट के अंदर कोई 20,000 की सब्जी दे तो आप कभी नहीं लोगे, आप पैदल चले जाओगे 40 किलोमीटर दूर लेने। क्या आपको कोई बता दे कि 1000 रुपए के सामान मिल रहा है वहां पर तो आप चले जाओगे, क्या डरना। अच्छा, अब लोग एक और बात कर लेते हैं, लास्ट बात, कि लोग ये भी कह रहे हैं कि सब कुछ बंद हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, वो हो जाएगा। यार अगर मैं सिर्फ माना दिखाऊँ ना आपको, जैसे इंडियन स्टॉक मार्केट के केस में दिखाया कि वो बंद हो जाएगा, ये हो जाएगा, माना ना डिसेंट्रल है, आने वाले टाइम में प्रॉपर्टी जो है ना फिजिकल प्रॉपर्टी नहीं खरीदी जाएंगी, इसी फॉर्म में खरीदी जाएंगी। इनके प्रोजेक्ट चल रहे हैं बड़े बड़े, आप वहां पर जाकर, ये देखो मैं बता देता हूँ आपको, माना डिसेंट्रलैंड, साइट है इनकी पूरी, आप यहाँ पर जाके अपनी खुद की प्रॉपर्टी ऑनलाइन वगैरह बाय कर सकते हो। ये देखो, खुद जाकर आप इनके मॉल वगैरह में अपने, मैं True IAS का trading unlimited का ये लोगो लगा सकता हूँ उनके मॉल में जाकर। यहाँ पर ये प्रॉपर्टी के लिए हैं पूरे की पूरी, लोग ये लैंड बाय करने लगे और ये ऐसे करके वर्चुअल वर्ल्ड में इनके NFT चल रहे हैं बड़े सारे, बहुत सारे वर्ल्ड में इनकी मतलब अरबों खरबों की इन्वेस्टमेंट लगी हुई है। जिस प्रकार से हम ये कहते हैं ना कि यार ये चीज़ बंद नहीं हो सकती, ये कैसे बंद हो सकती है? PNB कैसे बंद हो जाएगा? सरकारी बैंक है, यूनियन बैंक, इंडियन बैंक कैसे बंद हो जाएगा ये सब? टाटा स्टील वगैरह, टाटा इतनी बड़ी कंपनी है, बंद हो जाएगी क्या? इसका देख लो, टाटा स्टील को देख लो एक बारी, सेम ये भी टाटा स्टील निफ्टी मेटल की तरह है ना। निफ्टी मेटल देखना, जब ये इंट्रोड्यूस हुआ यहाँ तक गया हाई लगाकर, इसने लो लगाया, फिर से अब आना शुरू, लो यहाँ तक का क्या, लो तो इसने यहाँ तक का लगाया, उसके बाद उठा, तारीफें, जिस जगह से लो लगाया था वहीं से उठना स्टार्ट, और इस बारी एक नया हाई लगा दिया, फिर नीचे आया, एक लो लगाया, और उसके बाद तो कोई इसको रोकने के लिए सीमा ही नहीं थी, ऑल टाइम हाई। जो एक ज़माने में कभी इस लेवल पर 19 रुपए की चीज़ जो थी वो 153 रुपीज़ की हो गई थी, ये 153 की, और यहीं पर जाकर लोग फिर बाय करते हैं कि यहाँ खरीद लो, यहाँ इस पॉइंट पे, और अभी चल रहा है 106 रुपये का। ये क्या हो गया, यहाँ पर देखो 106 रुपये का। ये ऐसी मार्केट बिहेव करती है, ऐसी करती रहेगी, लेकिन लोग जो बस करना नहीं जानते ना, तो वो ऐसी बातें करते हैं। ये जो फियर इंडेक्स है ना, 95% जो ट्रेडर्स होते हैं वो अपना मनी लूज ही करते हैं पूरे वर्ल्ड में, because they do not have any knowledge about it. और रियल लाइफ एग्जाम्पल जो मैंने आपको सब्जी प्याज टमाटर का दिया, ये वही है, यही वो चीज़ है जो आपके सामने जो आपको प्रूव कर दी कि एक पॉइंट पे ये एक ज़माना था, ये ज़माना दूर भी नहीं है। देखो नीचे ईयर देख लो, 22 नवंबर 2021, आज भी हम नवंबर में ही बैठे हुए हैं। और ये अपॉर्चुनिटी जो आपको मिल गई है ना, जिन लोगों को मैं पढ़ा रहा हूँ इस टाइम पर, जो वो कोर्स कर रहे हैं, मेरे से सब लोग यही कंप्लेन करते रहते थे लाइफ टाइम। मैं खुद कंप्लेन करता था जब मैं दूसरों की ट्रेडिंग टिप्स पे चलता था कि सर आपने सजेस्ट तो कर दिया इतने पे बाय कर लो, पैसे ही नहीं है मेरे पास, तो कैसे कर लूँ मैं बाय, और मुझे डर लगता है सर इतने ही तो घर से 1000-2000 रुपये तो महीने के जो जुड़ पाते हैं, और ये 19,000 की चीज़ है।
solana जैसी तो 19,000 की चीज़ है। जैसे जब मुझे solana के बारे में किसी ने सजेस्ट करा था, मतलब ख़रीदने को हम जो वो है कॉइन्स कुबेर में तो 100 रुपये भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने कहा यहाँ पर ना मैं एक पूरा ख़रीदना चाहता हूँ, इसको पूरा ख़रीदना चाहता हूँ, लेकिन मैंने कहा 19,000 का है, और आज इतनी खुशी मेरे को मिली कि मैंने आज इसको ख़रीद लिया पूरा एक। और एक बात और, इन सारे cryptos में उतने ही पैसे लगाना जो आप कुछ मंथ आपको ज़रूरत ना हो, because holdings हो सकती हैं। होल्डिंग इसलिए हो सकती है थोड़ी सी टाइम कंज्यूमिंग, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर सेलिंग ऑर्डर्स फुलफिल होंगे और फ्रेश बाइंग ऑर्डर्स लगेंगे। सेलिंग ऑर्डर्स फुलफिल होने के बाद फ्रेश बाइंग ऑर्डर्स इंस्टीट्यूशन लगाएंगे, वो बाइंग ऑर्डर्स भी तो लगाएंगे तभी तो यहाँ से फिर लोग बाय करना स्टार्ट करेंगे। लेकिन जब सब लोग ये डर जाते हैं फिर इसके बाद बस लोगों का वो खेल खत्म, लोग पूरे डरे हुए हैं, मीम्स बनना स्टार्ट हो जाएंगे, इंस्टाग्राम पे स्टोरीज आ जाएंगी कि तू तो ऐसा कहता था, वो ऐसा कहता था। ये बिल्कुल जो बेवकूफ़ लोग होते हैं जिनको कुछ भी नॉलेज नहीं है वो ऐसी बात करते हैं, और इसी को कहते हैं सोशल मीडिया इम्पैक्ट, और यही होती है कि इंस्टीट्यूशन की ट्रिक। लेकिन हमें इंस्टीट्यूशंस के कदमों को फॉलो करना पड़ता है। यही चीज़ मैं अपने कोर्स में सिखाता हूँ, इंस्टीट्यूशनल फुटप्रिंट्स। मैं आज फिर बोल रहा हूँ, भर भर के जो कुछ कुछ अच्छी चीज़ें हैं वो बहुत आराम से बाय करी जा सकती हैं और उसको बाय कर लो। एक आपके लिए हो गया sandbox, फिर एक solana, और एक इसके अलावा माना, ये भर भर के बाय करी जा सकती हैं, भर भर के ये सारी की सारी, क्योंकि अभी ये इधर चल रही हैं और इनका वक्त आएगा। इसको डाल के छोड़ दो, मोबाइल कुछ किसी को भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है, स्पेशली जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, आपने लगा दिया पैसा हर डिप पे लगाने के लिए, अगर और नीचे आता जा रहा है हर डिप पे लगाने के लिए अगर आपके पास है वेल एंड गुड, नहीं है कोई बात नहीं, भूल जाओ, भूल जाओ, ठीक है। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.